टेल्स का कॉल कप्तान का, टॉस जीत कर पहले गेनबाजी का फैसला, एक अच्छा निरने इस बिच पर, दोनों सलामी बरलेबास ग्राउंड पे आते हुए, एक अच्छी पार्टनर्शिप करनी होगी यहां इन दोनों को अपने टीम के लिए एक अच्छी पेटरींग शॉट बॉल गैप में और यह सीमारे का पार खराब गेनबाजी का प्रदर्शन, लाइन और लेंग्ध बिलकुल काभू में नहीं यहां बॉलर के राउंड दा विकेट गेनबाजी करेंगे यह बैतरीन गेनबाजी हो रही है इस छोर से समल कर खिलना होगा बल्लेबाज को अच्छी गेन का इंतजार करना होगा यहां बल्लेबाज को बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रण कम्प्लीट इस शॉट में पावर तो था ही लेकिन टाइमिंग भी बड़ी कमाल की रही है इसी लिए इतनी दूर गई अच्छी शॉट लेकिन कोई रन नहीं बुरी गेन बल्लेबाज ने यहां पूरा फाइदा उठाया और यह चार रन अच्छे एरियाज में बोलिंग करने की जरूरत है बोलर का रिदम आज बिलकुल नजर नहीं आ रहा बोल्ड नजर हटी और गिल्ली उड़ी गेन को पढ़ने में गल्ती कर गए बल्लेबाज और अपनी गिल्ली उड़ा बैठे अच्छी टाइमिंग लेकिन सीधा फिल्डर के हाथ आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता देश तरार शॉट गेन सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक छक्का ये तो बॉलर ने इन्हें इंविटेशन दिया था और बल्लेबाज बिलकुल नहीं चुके कुपसूरत टाइमिंग कोई फिल्डर मौजुद नहीं वहाँ बाउंडरी पर और चार रन मिलेंगे अच्छे बल्लेबाजी का प्रदर्शन चार रन बटोरने में फिर से काम्याब टाइमिंग और प्लेस्मेंट का बेहतरीन प्रदर्शन बॉल बाउंडरी के तरफ चार रन इस बल्लेबाज के खिलाफ आप यहां गेंदबाजी नहीं कर सकते यह आपको चौके मारते रहेंगे फिल्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए एक रन तेजी से फुरा किया संभल कर खेल रहे हैं यहां बल्लेबाज एक अच्छा निर्मै बैतरीन गेंदबाजी हो रही है इस चोर से समल कर खेलना होगा बल्लेबाज को यही खासियत है इन दोनों बल्लेबाजों की रिस्क लेने की कोशिश गेंदबाज में और यह एक छक्का पुरी ताकत से मारा है वहां बॉल बाउंडरी रोप्स की तरफ जाते हुए चार रन गलत लाइन और लेंग्ट और नतीजा वही बॉल सीमा रेखा पार प्रेशर में लग रहे हैं बॉलर आज जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब बहुत ही कीमती डॉट बॉल इनके वेरियेशन्स का तो क्या ही कहना समझ नहीं पाये यहां बल्ले बाज और गेन सीधे स्टम्स पे कोई रन नहीं मिलेगा वहाँ पर बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट बैतरीन शॉट बॉल गैप में और ये सीमारे का पार जिस सरलता के साथ इस शॉट को खेला है चार रन तो इनके यहां बनते ही थे एक खुबसूरत सुभा और क्रिकेट के लिए बैतरीन कंडिशन्स घूमती हुई गेंद और पढ़ने में पूरी तरह चुके बल्ले बास उठा के खेल दिया और कैच बहुत ही अच्छी फिल्डिंग बढ़िया प्लानिंग और एक्जिक्यूशन का प्रदर्शन यहां गेंद बास का बैतरीन गिंद बाजी हो रही है इस चोर से समल कर खेलना होगा बल्ले बास को बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कंप्लीट भूमती हुई गेंद और पढ़ने में पूरी तरह चुके बल्ले बास गेंद को पढ़ने में गल्ती कर गए बल्ले बास और अपनी गिल्ली उड़ा बैठे फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए बल्ला गुमाया जरूर यहां पे लेकिन कोई संपर्क नहीं कर पाएगे इनके साथ एक रन तेजी से फुरा किया वेटरिंग शॉट बॉल गैप में और यह सीमारे का पार खराब गेंद बाजी का प्रदर्शन लाइन और लेंग्ध बिलकुल काबू में नहीं यहां बॉलर के लो भाईया गेंद आई और गई बल्ला बस हवे में ही गुमता रह गया यही खासियत है इन दोनों बल्ले बाजों की इथा के खेल दिया है गें हवा में और एक शांदार चका इस शॉट में पावर तो था ही लेकिन टाइमिंग भी बड़ी कमाल की रही है इसलिए इतनी दूर गई यह गेंद बहुत ही अची गेंद बाजी यहां बल्ले बाज बिल्कुल भी कनेक्ट नहीं कर पाई इस गेंद को और यह आउट बोल्ड हो गए यहां पे बहतरीन गेंद बाजी बल्ले बाज बिल्कुल नहीं समझ पाई इस गेंद को देखकर समल कर खेलना होगा अगर यह बाहरी किनारा ले लेता तो बहुत महेंगा पड़ जाता यह शॉट जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट पेस में वेरियेशन और बिलकुल नहीं समझ पाए यहाँ पे बल्ले बाज स्विंग और यह मिस कॉंसेंट्रेशन की बहुत ज़ादा जरूरत यहाँ तेस करार शॉट गेन सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक छक्का विस्क लेने की कोशिश गेन हवा में और यह एक छक्का गेन और बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं बल्ला गुमाया जरूर यहाँ पे लेकिन कोई संपर्क नहीं कर पाए गेन के साथ उंग्लियों का जादू और बल्ले बास के बिल्कुल पल्ले नहीं पड़ी यह गेन्द और यह बोल्ड बैट्समेन की थोड़ी सी चूक और गेन्द बास ने स्टम्स के चीथड़े उड़ा दिये बैटरीन शॉट बॉल गैप में और यह सीमारे का पार अच्छे एरियाज में बोलिंग करने की जरूरत है बोलर का रिदम आज बिलकुल नजर नहीं आ रहा और सीधा फिल्डर के हाथ में बहुत ही अच्छी फिल्ड प्लेश्मेंट यहां कफ्तान के द्वारा कफ्तान और गेन्द बास की प्लानिंग यहां काम आ गई बल्ले बास फसे सीधा उनके जाल में फिल्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब गेन की फिर्की को बिलकुल नहीं समझ पाए वहां पूरी तरह चुके कनेक करने में दिशाहीन बल्ले बाजी बुरी गेन बल्ले बास में यहां पूरा फाइदा उठाया और यह चार रन जेसी उमिती